से ना रुके हम, मर्जी से चले हम, बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम।
हाई क्लास सिक्स्थ के बच्चों तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे कृष्ण और उनकी गीता पाठ के बहुविकल्पीय प्रश्न और रिक्त स्थान। तो पहले हम बहुविकल्पीय प्रश्न पढ़ लेते हैं। तो पहला है, संसार के महापुरुषों में किसका चरित्र अनोखा है? यहाँ पे जो तीन विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से एक विकल्प विकल्प हमने चुनना है जो सही होगा। देखो, पहला विकल्प है श्री कृष्ण का, दूसरा है शिव का और तीसरा है राम का। तो यहाँ पे जो पहला विकल्प है यानी कि श्री कृष्ण का, ये टिक करना है, क्योंकि संसार के महापुरुषों में किसका चरित्र अनोखा है, वो श्री कृष्ण का है। देखो दूसरा है, गोकुल में बाढ़ आने पर श्री कृष्ण ने कौन सा पर्वत उठा लिया था? तो पहला विकल्प है नीलगिरी, दूसरा है गोवर्धन और तीसरा विकल्प है कैलाश। तो जो गोवर्धन है यानी कि दूसरा विकल्प गोवर्धन पर्वत, वो ठीक है, क्योंकि श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत ही उठाया था। आप इसको टिक कर दो। देखो जो लास्ट का है, गीता में श्री कृष्ण ने किसे प्रधान बताया है? पहला विकल्प है फल को, दूसरा है शरीर को और तीसरा है कर्म को। तो जो तीसरा विकल्प है कर्म को, आप इसको टिक कर दो। श्री कृष्ण ने गीता में किसे प्रधान बताया है, किसे? कर्म को। ठीक है, ये हमने बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ लिए। तो अब हम पढ़ेंगे रिक्त स्थान। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला है, उनके चरित्र की ये फिर रिक्त स्थान है, उन्हें सभी का प्रिय पात्र बना देती है। तो यहाँ पे क्या आएगा रिक्त स्थान में? विविधता। उनके चरित्र की यही विविधता उन्हें सभी का प्रिय पात्र बना देती है। देखो अब खा है, उनके चरित्र में रिक्त स्थान है और फिर रिक्त स्थान है का अनूठा संगम है। तो जो पहला रिक्त स्थान है यहाँ पे क्या लिखना है? ज्ञान। और जो दूसरा है यहाँ पे लिखना है कलाओं। उनके चरित्र में ज्ञान और कलाओं का अनूठा संगम है। अब देखोगा कृष्ण के द्वारा जो गीता ज्ञान दिया गया है वो, तो यहाँ रिक्त स्थान पे क्या लिखना है? अतुलनीय है। अब देखो घा, हम जैसे, जहाँ यहाँ पे रिक्त स्थान है इसमें क्या लिखना है? कर्म। हम जैसे कर्म करेंगे हमें उसका वैसा ही फल मिलेगा। तो बच्चों आज हम पढ़, हमने पढ़ा बहुविकल्पीय प्रश्न और रिक्त स्थान। आपने भी ये याद करना है और यही आपने होमवर्क भी करना है।